यवतमाल जिले के दिग्रस तहसील में आने वाले तूप टाकली गांव में एक युवक ने अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर कथित रूप से आपत्तिजनक पोस्ट डालने से विवाद उत्पन्न हुआ। गांव के सरपंच तथा पुलिस पाटिल की शिकायत पर दिग्रस पुलिस थाने में संबंधित व्यक्ति के खिलाफ शिकायत दर्ज की गई है।
बुधवार को दिग्रस पुलिस थाने के सामने उमड़ा लोगों का ये हुजूम टुपटाकली गांव का है। इस हुजूम में शामिल लोगों के अनुसार 22 जनवरी को गांव के एक व्यक्ति ने, जिसका नाम समीर असगर शेख बताया जा रहा है, उसने उनकी धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने के उद्देश्य से आपत्तिजनक व्हाट्सएप स्टेटस रखा, जिससे उनकी धार्मिक भावनाएं आहत हुई है। दिग्रस पुलिस थाने में दर्ज शिकायत के अनुसार 22 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह संपन्न हो रहा था। उसी दिन संबंधित व्यक्ति ने आपत्तिजनक जानबूझकर पोस्ट रखी और जिसके बाद गांव वालों का गुस्सा फूट पड़ा, लेकिन गांव वालों ने उसे समझाया, लेकिन उसने दोबारा वही गलती की और पोस्ट दोबारा रखी, जिसके बाद गांव वालों के गुस्से को देखते हुए सरपंच राहुल सोरते और पुलिस पाटिल अनिल दारवेकर ने बतौर शिकायतकर्ता दिग्रस पुलिस थाने में शिकायत दर्ज कराई। दिग्रस पुलिस ने धारा दो सौ पंचानवे अ के तहत मामला दर्ज कर लिया है और आगे की जांच जारी है। कुल मिलाकर देखा जाए तो आजकल सोशल मीडिया सामाजिक और सकारात्मक संवाद से ज्यादा असामाजिक गतिविधियों का केंद्र बन चुका है। कई लोग व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम जैसी सोशल साइट्स पर एक दूसरे के धर्म, आस्था और प्रतीकों के खिलाफ जहर उगलते रहते हैं, जिससे भावनाएं आहत होने के साथ ही सामाजिक सद्भाव टूटने और सामाजिक सरोकार तथा समाज की शांति भंग होने का डर बना रहता है। बहरहाल इस मामले में जिस व्यक्ति के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है वो पेशे से मजदूर है। ऐसे में सोचने वाली बात यह है कि सोशल स्टेटस पर विवादित या भड़काऊ पोस्ट रखने की बजाय अगर संबंधित व्यक्ति अपनी आर्थिक उन्नति अर्थात फाइनेंशियल स्टेटस के लिए मेहनत करता तो ये बात और ज्यादा बेहतर होती। बहरहाल इस मामले में लिप्त समीर नामक व्यक्ति अकेला नहीं है, बल्कि भिन्न-भिन्न समाज में कई लोग और अक्सर युवा ऐसे हैं जो गरीब है, उनके पास न आर्थिक संपन्नता है और न ही उनका कोई सामाजिक रुतबा होता है, बल्कि उनके घर में बुनियादी चीज़ों की भी कमी रहती है, लेकिन बावजूद इसके उन्हें इसका कोई मलाल नहीं होता, क्योंकि जब से उनके हाथ रोज़ का डेढ़ से दो जीबी डाटा लगा है तब से उन्हें छपरी हरकतों की लत लग चुकी है। डेढ़ से दो जीबी डाटा की गर्त में डूबे आजकल के नौजवान अपने परिवार और सामाजिक हित को भुला बैठे हैं, क्योंकि इसी डेढ़ जीबी डाटा ने उनका दिमाग खराब कर रखा है। घर में दाल आटा ना हो तो चलेगा, बूढ़े बाप का कुर्ता फटा हो तो भी चलेगा, लेकिन मोबाइल में डाटा होना उनके लिए सर्वोपरि है और यही फूहड़ता, यही लापरवाही उनके जीने का तरीका बन चुकी है और इसी फर्जी तरीके का उन्हें स्वाभिमान है, जो कि बेहद अफसोस की बात है। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।